Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. EVS की दो क्लासेस हो चुकी हैं, आज ये थर्ड क्लास है। तो इसमें देखेंगे कि पर्यावरण संरक्षण के लिए किए गए महत्वपूर्ण समझौते क्या-क्या थे और आगे भी कुछ टॉपिक्स हैं जो सारे एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं, जितने भी आने वाले एग्ज़ाम हैं, R O A R O, TET, C TET. देखेंगे क्योटो प्रोटोकॉल कब हुआ था? 1997 में जापान के क्योटो में हुआ था। और क्यों हुआ था ये? ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए हुआ था। इसे 2005 में अपना लिया गया था। ये एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता था जो 1997 में जापान के क्योटो में हुआ था। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस क्या-क्या है? ये है कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस को ही ग्रीन हाउस गैस बोलते हैं। और ग्लोबल वार्मिंग की हिंदी क्या होती है? वैश्विक तापन। अगला देखेंगे पेरिस समझौता। ये भी ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए ही हुआ था। 2016 में हुआ था ये समझौता। भारत ने इस पर हस्ताक्षर कब किए थे? 2 अक्टूबर 2016 को। ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए कौन सा समझौता हुआ है? पेरिस समझौता। तीसरा देखेंगे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ये हुआ था ओजोन क्षरण को रोकने के लिए, ओजोन क्षरण से संबंधित था। कनाडा में 16 सितंबर 1987 को ये समझौता हुआ था। 16 सितंबर 1987, डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। और लागू कब हुआ? ये लागू हुआ 1989 में। नेक्स्ट देखेंगे रामसर समझौता। रामसर समझौता जो है आर्द्र भूमि के संरक्षण से संबंधित है, नम भूमि जिसे बोलते हैं। 1971 में ईरान में रामसर नामक जगह पर ये रामसर समझौता हुआ था। 1972 में ये लागू हो गया था और भारत ने इस पर हस्ताक्षर किए थे उन्नीस सौ बयासी में। उन्नीस सौ बयासी में। फिफ्थ नंबर देखेंगे नागोया प्रोटोकॉल। ये जैव विविधता के संरक्षण से संबंधित एक प्रोटोकॉल 2010 में हुआ था जापान के नागोया में। 2010 में जापान के नागोया में नागोया प्रोटोकॉल हुआ। ये जैव विविधता के संरक्षण से संबंधित था। नेक्स्ट है कार्टाजेना प्रोटोकॉल। ये जैविक आनुवंशिकता को संरक्षण प्रदान करने के लिए ये प्रोटोकॉल हुआ था, जैविक आनुवंशिकता को संरक्षण प्रदान करने के लिए। ये समझौता कहाँ पे हुआ था? नीदरलैंड देश में 2000 में हुआ था। नीदरलैंड देश में, नीदरलैंड यूरोप कंटिनेंट की एक कंट्री है। देखेंगे पर्यावरण संरक्षण के लिए कुछ भारतीय आंदोलन चलाए गए थे, ये भी देख लेंगे। पहला है चिपको आंदोलन। इसका उद्देश्य क्या था? पेड़ों का संरक्षण, वन संरक्षण इसका उद्देश्य था, वृक्षों को बचाना। ये उत्तराखंड में चलाया गया था और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1973 में। 1973 में उत्तराखंड में इसकी शुरुआत हुई। इस आंदोलन के प्रणेता कौन-कौन थे? मेनली सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी इस आंदोलन के प्रणेता थे। सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी। आंदोलन का स्थान क्या था? चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड। चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड। महिलाओं ने इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था।
आगे देखेंगे एप्पिको आंदोलन हुआ था। एप्पिको आंदोलन कहाँ पर हुआ था? कर्नाटक में। इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? पांडुरंग हेगड़े। पांडुरंग हेगड़े ये एप्पिको आंदोलन से संबंधित है। कब हुआ था? 1975 में। इसका भी उद्देश्य क्या था? वन संरक्षण। एप्पिको आंदोलन 1975 में वन संरक्षण के उद्देश्य से हुआ था। ये देखेंगे थर्ड नंबर मैत्री आंदोलन कब हुआ था? 1990 से पंचानबे में हुआ था। इसका स्थान क्या है? उत्तराखंड में हुआ था ये। और नेतृत्वकर्ता कौन थे? कल्याण सिंह रावत। इसका उद्देश्य क्या था? पहाड़ों पर वनीकरण को प्रोत्साहित करना। पहाड़ों पर वनीकरण को प्रोत्साहित करना मैत्री आंदोलन का उद्देश्य था। और भूस्खलन की घटना को रोकना भी इसका उद्देश्य था, भूस्खलन की घटना को रोकना। नेक्स्ट देखेंगे नर्मदा बचाओ आंदोलन। ये कब हुआ? 1983 में हुआ था नर्मदा बचाओ आंदोलन। कहाँ पर हुआ? मध्य प्रदेश, क्योंकि मध्य प्रदेश के अमरकंटक से ही नर्मदा नदी निकली है। नेतृत्व किसने किया था? मेघा पाटेकर और बाबा आमटे ने इसका नेतृत्व किया। इसका उद्देश्य भी क्या था? वन संरक्षण को प्रोत्साहित करना एवं बड़े डैम या फिर बांध का विरोध करना। इसका उद्देश्य क्या था? वन संरक्षण को प्रोत्साहित करना और बड़े डैम का विरोध करना नर्मदा बचाओ आंदोलन का उद्देश्य था। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, ये स्टेटमेंट दिया था जो बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, बहुउद्देशीय परियोजना आधुनिक भारत का मंदिर है। मतलब आधुनिक भारत के लिए बहुउद्देशीय परियोजना बहुत आवश्यक है। नेक्स्ट देखेंगे ग्रीन बेल्ट आंदोलन। ये कहाँ पर हुआ था? केन्या में हुआ था, अफ्रीका की एक कंट्री है। इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता कौन थे? बंगारी मथाई। बंगारी मथाई इसकी नेतृत्वकर्ता थी। उद्देश्य क्या था? वन संरक्षण। 1977 में स्टार्ट हुआ था ये आंदोलन। 1977 में वन संरक्षण के उद्देश्य से बंगारी मथाई ने स्टार्ट किया केन्या, अफ्रीका में। नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे पर्यावरण और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार। कुछ मुख्य पुरस्कार हैं। ग्लोबल 500 पुरस्कार ये पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। UNEP United Nation Environment Programme, मतलब संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा ये पुरस्कार पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे एबिडन पुरस्कार। एबिडन पुरस्कार इसे ग्रीन ऑस्कर पुरस्कार भी बोलते हैं। ये ऊर्जा क्षेत्र व नवीन प्रौद्योगिकी के विकास में दिया जाता है। मतलब ऊर्जा क्षेत्र और नवीन प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में जो काम करते हैं उन्हें एबिडन पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे सासाकावा पुरस्कार। ये पर्यावरण प्रबंधन एवं संरक्षण के लिए दिया जाता है। पर्यावरण प्रबंधन एवं संरक्षण के लिए यूएनईपी द्वारा दिया जाता है सासाकावा पुरस्कार। नेक्स्ट देखेंगे गोल्डमैन पुरस्कार कौन देता है? पर्यावरण संरक्षण के लिए अमेरिकी सरकार द्वारा गोल्डमैन पुरस्कार दिया जाता है, अमेरिकी सरकार द्वारा।
अगला देखेंगे राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार, ये स्वच्छ ऊर्जा और प्रौद्योगिकी के विकास के लिए दिया जाता है। स्वच्छ ऊर्जा और प्रौद्योगिकी के विकास के लिए राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है। इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में। पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार दिया जाता है। आगे देखेंगे विभिन्न क्रांतियाँ जो हुई थी। हरित क्रांति पहला देखेंगे, ये इसका संबंध किससे था? खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित थी। विश्व में हरित क्रांति का जनक किसे बोला जाता है? नॉर्मन बोरलॉग। ये यूएसए के थे नॉर्मन बोरलॉग। विश्व में इन्हें हरित क्रांति का जनक बोला जाता है। भारत में अगर देखेंगे हरित क्रांति के जनक कौन थे? एम एस स्वामीनाथन थे। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1966-67 में। शुरुआती क्षेत्र क्या थे? पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। 1966-67 में पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश से ये हरित क्रांति शुरुआत की शुरुआत हुई थी और एम एस स्वामीनाथन ने इसकी शुरुआत की थी। हरित क्रांति की जन्मस्थली क्या है? पंतनगर विश्वविद्यालय उत्तराखंड। पंतनगर विश्वविद्यालय उत्तराखंड को हरित क्रांति की जन्मस्थली बोला जाता है। सर्वाधिक लाभ किस फसल को हुआ? गेहूं और धान की फसल को सर्वाधिक लाभ हुआ। और सर्वाधिक नुकसान अगर देखेंगे किसे हुआ तो ये हुआ है मोटे अनाज और दलहनी फसलों को। मोटे अनाज और दलहनी फसलों को सर्वाधिक नुकसान हुआ क्योंकि इसमें हरित क्रांति में इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया था। अगला देखेंगे श्वेत क्रांति, इसका संबंध दुग्ध उत्पादन से सम, है, ये संबंधित है। और ऑपरेशन फ्लड भी दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1970 में। 1970 में श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई थी। इसके जनक कौन थे? वर्गीज कुरियन। श्वेत क्रांति की जन्मस्थली क्या है? आनंद गुजरात। आनंद गुजरात 1970 में शुरू हुई थी वर्गीज कुरियन द्वारा। नेक्स्ट देखेंगे नीली क्रांति, ये किससे संबंधित है? ये मत्स्य उत्पादन, मछली उत्पादन से संबंधित है। इसकी शुरुआत 1985 से 1990 के बीच हुई थी। सातवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान नीली क्रांति की शुरुआत हुई थी। ये मत्स्य उत्पादन से संबंधित थी। भारत में आंध्र प्रदेश सर्वाधिक मछली उत्पादन करता राज्य है, आंध्र प्रदेश। स्वच्छ जल में सर्वाधिक मत्स्य उत्पादन किस स्टेट में होता है? ये होता है पश्चिम बंगाल में। स्वच्छ जल में सर्वाधिक मत्स्य उत्पादन कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में। और समुद्री जल में सर्वाधिक मत्स्य उत्पादन कहाँ होता है? केरल में, केरल में। नेक्स्ट देखेंगे पीली क्रांति, ये तिलहन से संबंधित थी, तिलहन उत्पादन से। गुलाबी क्रांति प्याज, झींगा और मछली से संबंधित थी। लाल क्रांति टमाटर व मांस से संबंधित थी। भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से संबंधित थी, उर्वरक उत्पादन से। नेक्स्ट देखेंगे काली क्रांति जो है ये बायोडीजल व एथेनॉल से संबंधित थी। और बादामी क्रांति मसालों के उत्पादन से संबंधित थी।
मसालों के उत्पादन से बादामी क्रांति संबंधित थी। सुनहरी क्रांति फलों के उत्पादन से संबंधित थी। और ग्रीन गोल्ड क्रांति क्या थी? वो चाय उत्पादन से संबंधित थी, ग्रीन गोल्ड क्रांति। गोल क्रांति अगर देखेंगे तो ये आलू उत्पादन से संबंधित थी, आलू उत्पादन से। रजत क्रांति अंडा उत्पादन से संबंधित थी। इंद्रधनुषी क्रांति है, ये जो है सभी क्रांतियों का सम्मिलित रूप क्या कहलाता था? इंद्रधनुषी क्रांति, सभी क्रांतियों का सम्मिलित रूप। नेक्स्ट देखेंगे पर्यावरण से संबंधित कुछ दिवस आते हैं जो सारे एग्जाम में आते हैं, एक ही साथ पूरे दिवस यहाँ पे दिए गए हैं। विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? दो फरवरी को। विश्व वानिकी दिवस या अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? इक्कीस मार्च को, इक्कीस मार्च। विश्व जल संरक्षण दिवस बाईस मार्च को मनाया जाता है, बाईस मार्च को। विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है बाईस अप्रैल को। बाईस मार्च को विश्व जल संरक्षण दिवस और बाईस अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? बायोडाइवर्सिटी डे बाईस मई को, बाईस मई को। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को। विश्व बाघ दिवस उनतीस जुलाई को मनाया जाता है, उनतीस जुलाई को। और उनतीस अगस्त को विश्व खेल दिवस मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस जो है ये सोलह सितंबर को मनाया जाता है, सोलह सितंबर को। विश्व वन्य जीव दिवस कहाँ कब मनाया जाता है? एक अक्टूबर को। विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर को। विश्व वन्य जीव दिवस एक अक्टूबर को और विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस कब मनाया जाता है? पाँच दिसंबर को, पाँच दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस मनाया जाता है। विश्व वन्य प्राणी दिवस मनाया जाता है छः अक्टूबर, छः अक्टूबर को विश्व वन्य प्राणी दिवस मनाया जाता है। और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट दिवस हैं जो पर्यावरण से रिलेटेड थे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.